नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पे। और आज जो हम बात करने वाले हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि pm kisan 2023 new update, एक गलती किया तो पैसा होगा हमेशा के लिए बंद। तो कौन से गलती आप करने वाले हैं जिसके कारण आप ये pm kisan के बेनिफिशरी जो परमानेंट हमेशा के लिए बंद होने वाला है, तो आपको इस video को देखना है। उससे पहले अगर आप गलती कर चुके होंगे तो आपके लिए परमानेंट pm kisan का जो भी पैसा आने वाला है, जो भी मिलने वाले थे, ये जो भी मिलने वाले हैं, सारा कुछ बंद हो जाएगा। तो ध्यानपूर्वक इस video को देखना है और समझना है कि कौन सी गलती आपको नहीं करना है। और आने वाले समय में जितने भी लड़के हैं अपने मोबाइल में pm kisan का स्टेटस देखने के लिए जाते हैं और वो अक्सर गलती करते हैं, तो वो गलती आपको बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप एक गलती किए हैं तो आपके लिए परमानेंट के लिए बंद, कभी भी आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी नहीं होगा और कभी आपका पैसा भी नहीं मिलने वाला है, या आप हमेशा के लिए इस स्कीम से बाहर हो जाएंगे। कौन से गलती है जो आपको नहीं करना है, तो आपको इस video में देखना है। तो ये है हमारा यूट्यूब चैनल और हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम वेबसाइट पे आ जाएंगे गूगल पे, और गूगल के वेबसाइट पे जो भी आप जानते ही होंगे pm kisan Samman Nidhi के वेबसाइट पर आना है आपको। जैसे आप इस वेबसाइट पे आ जाते हैं तो आपके सामने बेनिफिशरी स्टेटस का ऑप्शन आता है और कई ऑप्शन जो हमारे सामने हैं और न्यू ऑप्शन आ चुके हैं बेनिफिशरी स्टेटस के साथ साथ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे तीन न्यू ऑप्शन है जो कि जिसके बारे में हम अगली video में बात किए थे। और इस साथ ही साथ जो ये न्यू ऑप्शन है, ये जो तीसरा ये न्यू ऑप्शन आया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं जो तीन अपडेट में से तीन न्यू ऑप्शन में से एक यहाँ पे बहुत ही बिल्कुल अच्छा अपडेट है कहा जा सकता है और बहुत ऐसे किसानों के लिए अभिशाप भी साबित हो सकता है। तो अगर आप ये गलती करते हैं तो आपके लिए अभिशाप है, और जिसके लिए ये चीज़ें महत्वपूर्ण है उनके लिए तो बेनिफिट होगा ही, लेकिन हमें नहीं लगता है कि ये चीज़ें किसी के लिए बेनिफिट की चीज़ है। ये जो बेनिफिट है ये सरकार का बेनिफिट है। आने वाले समय में अगर आप ये गलती करते हैं तो आप हमेशा के लिए pm kisan के लाभार्थी जो आप बने हैं वो हमेशा के लिए आप बाहर चले जाएंगे और इस स्कीम से आप लाभ नहीं ले पाएंगे। जो भी लाभ ले रहे हैं वो लाभ आपका मिलना बंद हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि कौन सी गलती आपको नहीं करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लेना है, इस पे जो ये, ये, ये ऑप्शन है इस पे आपको आना ही नहीं है। अगर आप आते हैं तो यहाँ पे कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, इस ऑप्शन को आपको छेड़ना ही नहीं है। अगर आप इसे छेड़े तो समझिए एक सांप के बराबर है। सांप आनी किसी को डंस लेता है तो आजीवन के लिए उसे सुला देता है। उसी तरह से अगर आप इस ऑप्शन पे जाते हैं और फील करते हैं तो समझिए हमेशा के लिए आपके pm kisan का जो भी बेनिफिट मिलने वाला है वो हमेशा के लिए बंद हो जाएगा।
तो देखिए हम यहाँ पे ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे ओपन कर लेना है, लेकिन इसमें आपको फिल नहीं करना है, कोई भी कुछ यहाँ पे आपको फिल नहीं करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर का ऑप्शन आता है और यहाँ पे इंग्लिश से लिखा हुआ है। अगर आप स्वतः अपने आप pm kisan के स्कीम से बाहर होना चाहते हैं या pm kisan का जो भी आप बेनिफिट ले रहे हैं उसको आप छोड़ना चाहते हैं तो उनके लिए ये ऑप्शन है। और उसके बाद छोड़ने के बाद आप इसका लाभ नहीं ले पाएंगे और बाद में भी इसका रजिस्ट्रेशन आप नहीं करा पाएंगे। तो ये चीज़ जो है आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो आपको यहाँ पे आना नहीं है, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर फिल नहीं करना है। बेनिफिशियरी स्टेटस चेक करने के चक्कर में आप कहीं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करके ओटीपी फिल करके कहीं आप सबमिट ना कर दे। अगर आप सबमिट कर दिए तो आपके लिए परमानेंट के लिए बंद हो जाएगा। तो दोस्तों ये चीज़ें थी जो आपको हमेशा अपडेट रहना है और इन चीज़ों के बारे में आपको समझना है और जानना है। इसके बाद इन चीज़ों पे आपको काम करना है, नहीं तो अगर इस तरह की गलती आप करते हैं तो हमेशा के लिए आप pm kisan के बेनिफिट से हाथ धो सक धो करके बैठ सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे ये महत्वपूर्ण अपडेट था जो आप सभी किसानों को देना था, जो कि अपडेट न्यू न्यू आया है और न्यू अपडेट देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे चमक रहा है। चमकने के चक्कर में बहुत ऐसे किसान हैं जो ट्राई करने का प्रयास करते हैं कि ये चीज़ क्या है, इसे चेक करके देखते हैं। उन्हीं के चक्कर में बहुत ऐसे किसान हैं जिनका जो भी बेनिफिट मिल रहा है वो आजीवन के लिए बंद हो जाएगा। तो आपको ये गलती नहीं करना है। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं बेनिफिशरी स्टेटस का ऑप्शन है, सेम उसी तरह से बेनिफिशरी स्टेटस के तरह यहाँ पे भी दिखाई देते हैं। तो आपको ये गलती नहीं करना है। ऊपर में ही ऑप्शन ये है बेनिफिशरी स्टेटस चेक करने का, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और जस्ट आने वाले वीडियो में हम बेनिफिशरी स्टेटस दिखाने वाले हैं जो कि पूरी तरह से बदल चुका है। आप किस तरह से चेक कर पाएंगे और किस तरह से उसका बेनिफिशरी स्टेटस है वो किस तरह से आपको पैसे जो मिलने वाले हैं अगले किस्त वो किस तरह से आपको मिलने वाले हैं, मिलने वाले हैं या नहीं है, वो चीज़ सारी चीज़ें आप चेक कर पाएंगे, वो हम बताने वाले हैं। इसी के बाद वीडियो हम अपलोड करने वाले हैं। तो ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में इसी टॉपिक के साथ और नए अंदाज में। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, बाय।